हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो देखिए दोस्तों, आज हम क्या स्टार्ट कर रहे हैं, ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर फाइव, ठीक है ना। तो ये जो हमारा चैप्टर नंबर फाइव है, इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, किसके बारे में पढ़ेंगे? तो यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं प्राकृतिक वनस्पतियाँ एवं वन्य जीव, ठीक है। यानी जो प्राकृतिक वनस्पतियाँ होती हैं, प्राकृतिक वनस्पतियों का मतलब क्या हुआ, जैसे मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के लिए बताती हूँ। जैसे हम देखते हैं ना, अभी आप अपने आसपास में जो भी आपके पहाड़ वगैरह होंगे उनको आप देखिएगा, वहां पे कुछ पेड़ पौधे वो अपने आप ही उगे हुए आपको दिखाई देते हैं। जब बारिश का मौसम आता है तो बहुत सारे उग जाते हैं, ठीक है। पूरा जो पहाड़ है वो पूरा के पूरा भर जाता है। तो आप मुझे एक बात बताओ, वो जो पहाड़ पे वनस्पतियां उगी हुई आपको दिखाई दे रही है, क्या हमने उनके बीज वहां पे ले जा करके लगाए हैं? नहीं, वो अपने आप ही उगी है। जब बारिश का मौसम आया तो वो अपने आप वो लोगों ने ग्रो कर लिया, ठीक है। तो ये क्या होता है, प्राकृतिक वनस्पतियां, यानी जो अपने आप प्रकृति में ही उग जाते हैं और फिर खत्म हो जाते हैं। तो ऐसी वनस्पतियों को हम क्या कहते हैं, प्राकृतिक वनस्पतियां कहते हैं। और वन्य जीव तो आप सभी लोग जानते ही हैं, वनों में रहने वाले जीव, ठीक है। तो यहाँ पर हम इन्हीं दोनों चीजों के बारे में पढ़ने वाले हैं। अगेन कौन-कौन से देशों के बारे में हम पढ़ेंगे, तो वही हमारा प्यारा भारत और दूसरा ब्राजील, यानी भारत में किस प्रकार से प्राकृतिक वनस्पतियां पाई जाती हैं ये हम देखेंगे, और वन्य जीव कौन-कौन से प्रकार के पाए जाते हैं वो भी हम समझेंगे। इसी प्रकार से हम ब्राजील के बारे में भी समझेंगे, ठीक है। तो मैंने क्या सोचा है ना कि आ, मतलब जो दोनों हमारे देश है ना उनके बारे में आपको अलग-अलग से पढ़ाऊँ, यानी इस लेक्चर में, यानी ये जो आप वीडियो देख रहे हो ना, इसमें मैं आपको भारत के बारे में पढ़ाऊंगी, भारत में पाए जाने वाली जो भी प्राकृतिक वनस्पतियां हैं वो हम देखेंगे, और जो वन्य जीव है ना उनके बारे में हम पढ़ेंगे इस लेक्चर नंबर वन में। फिर जो हमारा लेक्चर नंबर टू होगा उसमें हम बात करेंगे ब्राजील के प्राकृतिक वनस्पतियों की और वन्य जीव की, ठीक है। तो चलिए फिर इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा प्यारे प्यारे दोस्तों, अभी ये देखो ब्राजील की वनस्पति दी गई है, तो मैंने कहा ना ब्राजील के बारे में हम लोग बाद में पढ़ेंगे। चलिए अभी हम लोग पहले हमारे प्यारे भारत की चर्चा करते हैं, ठीक है। तो भारत की वनस्पतियों के बारे में हम स्टडी करेंगे, ओके। तो देखो अगर मैं भारत की बात करूं तो ये आप देख सकते हो, ये है हमारा प्यारा भारत, ओके। अब भारत में ना कितने प्रकार के वन पाए जाते हैं जानते हैं आप सभी लोग, तो गिन लो, एक दो तीन चार पांच, यानी पांच प्रकार के वन पाए जाते हैं, ठीक है। कौन कौन से हैं जरा इनका हम नाम देख लेंगे। तो सबसे पहला है सदाबहार वन, ठीक है। ये सारे वन मतलब पाए जाने के कारण भी है, अभी हम इसके एक्सप्लेनेशन में समझेंगे, बिल्कुल भी चिंता मत करो। फिर यहाँ पे दूसरा हमारा पर्णपाती वन आ जाता है, तीसरे नंबर पे कटीले वन आते हैं, चौथे नंबर पे हिमालय के वन और पांचवें नंबर पे समुद्र तट के वन आते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो सदाबहार वन आपको कहाँ कहाँ पे देखने के लिए मिल रहे हैं, तो ये देखो उत्तर का कुछ इलाका, इसके अलावा इधर देखो इस वाले साइड में, और यहाँ पर भी ये जो हमारा प्रायद्वीपीय पठार है और ये वाला जो हिस्सा है, यहाँ पर हमें सदाबहार वन देखने के लिए मिल रहे हैं। मिल रहे हैं कि नहीं? तो देखो यहाँ से आपको एक बात थोड़ा थोड़ा तो अंदाज़ा लग रहा होगा। क्या अंदाज़ा लग रहा होगा कि जहाँ पे ज़्यादा बारिश हो रही है ना, वहाँ पे इस प्रकार के वन हमें दिखाई दे रहे हैं। ये देखो, यहाँ पर भी बारिश होती है तो यहाँ पर भी हमें ये सदाबहार वन देखने के लिए मिल रहे हैं। यानी यहाँ से आपने एक बात का अंदाज़ा बिल्कुल क्लियरली लगा लिया होगा कि जहाँ पे ज़्यादा बारिश होती है, वहाँ पे हमें सदाबहार वन देखने के लिए मिलते हैं। फिर उसके बाद अगर मैं पर्णपाती वनों की बात करूँ, पर्णपाती वनों का मतलब क्या होता है? वो वन जो क्या करते हैं, एक विशेष सीज़न में अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं, ठीक है? तो अब पत्तियाँ गिराने का भी कारण है, समझाऊँगी अभी, बिल्कुल चिंता मत करना। पहले तो अभी इसका इंट्रोडक्शन जरा हम समझते हैं। देखो, पर्णपाती वन कहाँ कहाँ पे पाया जा रहा है? देखो, उत्तर के कुछ इलाकों में ये पाया जा रहा है, फिर उसके बाद यहाँ पर भी, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, ठीक है? देखो, यहाँ पर भी। तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो यहाँ पर देखो, इसके पश्चिमी घाट है ना, पश्चिमी घाट के जस्ट इधर ज़्यादा बारिश नहीं होती है, ठीक है? फिर इधर भी मतलब देखा जाए तो इधर से भी जो ये बारिश है ना, वो ऊपर निकल जाता है, ठीक है? तो यहाँ पे भी ज़्यादा बारिश नहीं करवा पाता है, तो इसीलिए देखो यहाँ पे किस प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जा रही है, पर्णपाती, ठीक है? मतलब क्या हुआ इसका, यहाँ से आपने एक और बात का अंदाज़ा लगा लिया होगा कि जहाँ पे ठीक ठाक वर्षा होती है, यानी ज़्यादा बारिश नहीं होती, ठीक है, यानी मीडियम तौर पे बारिश होती है, वहाँ पर हमें पर्णपाती वन देखने के लिए मिलता है, ठीक है? क्योंकि यहाँ से जब हवाएँ एंट्री मार रही थी, यहाँ पे इन लोगों ने ज़्यादा बारिश करवाई, लेकिन यहाँ पे थोड़ी बहुत तो करवाई होगी ना, तो इसीलिए इस प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जा रही हैं। फिर उसके बाद कटीले वन, तो बच्चे पार्टी कटीले वन कहाँ पर पाए जाते हैं? तो ऐसा कलर आपको किसमें दिखाई दे रहा है? ये देखो, मुझे तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है, है ना, मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है और ये ये कटीले वन आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ से और कहाँ पे है, बस यहीं पर है कटीले वन, ओके। तो कटीले वन इन क्षेत्रों में पाए जा रहे हैं, तो भाई इसके पीछे का भी कुछ ना कुछ तो कारण होगा। अच्छा मुझे एक बात बताओ, कटीले जो पेड़ पौधे हैं ना, वो ज्यादातर करके कहाँ पे दिखाई देते हैं? राजस्थान वाले साइड में हमें दिखाई देते हैं। तो भाई उसके पीछे का कारण है, क्या कारण होता है, क्या कारण है कि बारिश नहीं होती वहाँ पे ज्यादा, इसीलिए कटीले वन दिखाई देते हैं। तो देखो जैसे पश्चिमी घाट का अगर मैं इस वाले हिस्से की बात करूँ, पश्चिमी घाट के ये वाला, ये जो आपको ऐसे दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ पे कटीले वन पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ज्यादा बारिश हो ही नहीं पाती, क्योंकि यहाँ पे सारे पानी मतलब गिरा दिए ना, पूरा हवाओं ने इधर ही बारिश कर दी, ये पश्चिमी घाट पे ही पूरी बारिश कर दी, और यहाँ पे ज्यादा ज्यादा सूखी हो गई, इधर बारिश नहीं करवा पाई, और इधर से भी जो हवाएँ बह रही थी बहते बहते गई, और यहाँ पे जो अरावली पर्वत आया उसके समानांतर बह करके चली गई हवाएँ, यहाँ पर इन लोगों ने ज्यादा बारिश नहीं करवाई, इसीलिए यहाँ का जो मौसम है वो कैसा है, शुष्क है, जिसके कारण इधर कटीली वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, मतलब कटीले वन पाए जाते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हिमालय के वन, तो हिमालय के वन तो भाई हिमालय क्षेत्र में ही पाए जाएँगे, आप देख सकते हो, बराबर। जो हिमालय के क्षेत्र होते हैं वहाँ पे हिमालय के वन पाए जाते हैं, और समुद्र तट के वन, तो ये देखो जो समुद्री तट का इलाका होगा वहाँ पर समुद्र तट के वन पाए जाएँगे, ठीक है ना, ये आप देख सकते हो यहाँ पर और ये यहाँ पर, ठीक है ना।
बात समझ में आई? तो इस प्रकार से हमारे भारत में पाँच प्रकार के वन जो है वो पाए जाते हैं। अब चलिए इसका एक्सप्लेनेशन हम देखते हैं और जितना मैंने आपको एक्सप्लेन किया उतना ध्यान में रखिएगा, फिर और भी अच्छे से क्लैरिटी आएगी, ठीक है? इसीलिए मैं हर चीज़ को पहले ही एक्सप्लेन कर देती हूँ ताकि थोड़ा आप सोचो कि ऐसा क्यों है, और जब सोचते रहोगे फिर यहाँ से आपको आंसर मिल ही जाएगा। तो चलिए देखते हैं। देखिए भारत में वनों के निम्नलिखित प्रकार पाए जाते हैं, मैंने आपको बता दिया। देखो भारत में औसतन वर्षा 2000 मिलीमीटर से भी अधिक होती, मतलब जहाँ पर होती है, प्रचुर सूर्य प्रकाश जिन प्रदेशों में पहुँचता है वहाँ सदाबहार वन पाए जाते हैं। देखो बच्चे, ये सदाबहार वन कहाँ पर पाए जाते हैं? जहाँ पर 2000 मिलीमीटर से भी ज्यादा बारिश होती है और जहाँ पे सूर्य का प्रकाश एकदम प्रचुर मात्रा में पहुँच पाता है, ठीक है ना, उन प्रदेशों में इस प्रकार से जो आ, वन है वो पाए जाते हैं। जैसे पश्चिमी घाट पर्वत, यहाँ पे काफी बारिश होती है, 2000 मिली मिलीमीटर से भी ज्यादा बारिश होती है। फिर उसके बाद ये वाला जो इलाका है आप देख सकते हो, ये वाला और ये वाला इलाका, ठीक है, यहाँ पर भी ज्यादा बारिश होती है, इसके कारण हम उधर सदाबहार वन देखते हैं, ठीक है। अच्छा, अब देखो इन वनों में क्या होता है, सदाबहार वनों में क्या होता है कि जो पत्तियां हैं ना वृक्षों की, वो कैसी होती है भाई, चौड़ी होती है, ये बात ध्यान रखना, और गहरी हरी होती है। देखो ना इतना ज्यादा गहरा हरा हरा करके दिखाया गया, यहाँ से आप समझ जाइएगा कि यहाँ की पत्तियां कितनी हरी होती हैं, ठीक है, वृक्षों की पत्तियां। और इन वृक्षों में क्या होता है कि इन वृक्षों की जो लकड़ी है ना वो मजबूत होती है, भारी होती है और टिकाऊ होती है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए महोगनी हो गया, शीशम, ठीक है, शीशम की लकड़ी बहुत मजबूत होती है, इसी का ये जो ये होता है ना चौकी या फिर बेड वगैरह बनाया जाता है इन लकड़ियों से। महोगनी हो गया, शीशम हो गया, तो इस प्रकार के वृक्ष इनमें पाए जाते हैं। फिर उसके बाद रबड़, रबड़, रबड़ वाले वृक्ष भी इसी सदाबहार वनों में ही पाए जाते हैं, ठीक है। और इन वनों में क्या होता है, अब देखो वृक्ष ही नहीं बल्कि अनेक प्रकार की जो लताएं हैं वो भी पाई जाती हैं। तो अब ये लताएं क्या हो गया बच्चे, समझ नहीं आया हमें। लताएं मतलब क्या हुआ ना, जो जो किसी सहारे के थ्रू ऊपर बढ़ती है, यानी वो डायरेक्ट पेड़ नहीं होती बल्कि छोटी छोटी उसकी आ, क्या होती है, उसकी लताएं होती हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल के लिए बताऊं, आप लोगों ने देखा है करेले का झाड़, करेले का झाड़ देखना, उसको चढ़ने के लिए कुछ ना कुछ सपोर्ट चाहिए, या फिर आप लौकी का झाड़ देख लीजिएगा, वो भी उसमें भी क्या होती है, लता होती है, ठीक है, तो उसमें लताएं भी पाई जाती है। और इन वनों में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, यानी ये जो सदाबहार वन है ना, इसमें जो जीव है वो आपको अने, अनेक प्रकार के एनिमल्स, जानवर वगैरह देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई, ओके जी, अच्छी बात है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे पर्णपाती वनों की। तो पर्णपाती वनों वन कहाँ पर पाए जाते हैं, तो जिस क्षेत्र में 1000 मिलीमीटर से लेकर के 2000 मिलीमीटर, देखो जो सदाबहार वन थे उसमें बोला था 2000 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश, ठीक है। और ये पर्णपाती वन कहाँ पर पाए जाते हैं, जहां पर एक से 2000 मिलीमीटर के बीच में बारिश होती है, वहां पर पर्णपाती वन पाए जाते हैं, ठीक है। जब वर्षा नहीं होती तो क्या होता है, वाष्पीकरण से पानी कम ना हो, इसीलिए वनस्पतियां अपनी पत्तियों को गिरा देती है। समझ आया? नहीं समझ आया? मैं बता रही हूँ, देखो कहाँ गया? हम्म, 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 हाँ ये रहा, ठीक है। अरे आ जाओ भाई, भारत का नक्शा क्यों नहीं आ रहा? देखो मैंने आपको बताया कि पर्णपाती वन ये ये क्षेत्र में पाए जाते हैं। तो बच्चों ये पर्णपाती ये वाले क्षेत्र में क्यों पाए जाते हैं? क्योंकि यहाँ पर बारिश की मात्रा ज्यादा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि ये ना, ये पर्णपाती वन होते हैं। पर्णपाती वन मतलब जो अपना पत्तियों को गिरा देते हैं। तो भाई गिराने का कुछ ना कुछ, देखो कोई भी चीज प्रकृति में घटक घटित हो रही है तो उसके पीछे का कुछ ना कुछ कारण होता है। तो ये एक कारण है। क्या कारण है? क्योंकि देखो अब ये आपका क्या है बच्चे, पेड़ है, ठीक है, ये पेड़ है, इसमें क्या है, पत्तियां हैं, इस प्रकार से जो भी पत्तियां यहाँ पे लगी हुई हैं, ठीक है, वो पत्तियां पेड़ों पर है। तो पेड़ क्या करते हैं ना, अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं। क्यों गिराते हैं? क्योंकि देखो मान लीजिए गर्मी का मौसम आ गया, ठीक है, तो अब पत्तियों में क्या होता है, पत्तियों के थ्रू क्या होता है ना, वाष्पीकरण, ओके, यानी उनमें जो पानी रहेगा वो ऊपर की तरफ जाएगा। देखो जब वर्षा नहीं होती, मान लीजिए अब वर्षा खत्म हो गई, ठीक है, तो वाष्पीकरण तो होता रहेगा, बराबर। वाष्पीकरण मतलब क्या होता है, पत्तियों में जो पानी होता है वो ऊपर ऊपर उठ करके ऊपर जाएगा ना, ठीक है। तो जो पत्तियां हैं, मतलब जो वृक्ष है वो अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं ताकि पत्तियों में से जो पानी है ना वो पूरा निकल करके वाष्पीकरण के थ्रू ऊपर ना चला जाए, मतलब वाष्पीकरण के थ्रू पूरा पानी खत्म ना हो जाए। क्योंकि अगर वाष्पीकरण हुआ, वो पत्तियां उसी में रहेंगी ना, पूरा पानी सूरज भगवान से खींच खींच के खींच लेंगे और वृक्ष का पूरा पानी वही ले लेंगे, ठीक है। क्योंकि अब तो बारिश भी नहीं हो रही है ना, बारिश नहीं हो रही, इनको पानी मिल नहीं रहा और उल्टा पानी खींचे जा रहे खींचे जा रहे, तो क्या होगा, ये पेड़ मर जाएंगे। इसीलिए क्या होता है कि जब बारिश नहीं होती है तो ये जो पेड़ होते हैं वो अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं और ऐसा करने से क्या होता है कि वो जीवित रहते हैं, ठीक है। तो इसलिए वनस्पतियां अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पे कुछ उदाहरण है, जैसे कौन कौन से हैं, पर्णपाती वन सागवान हो गया, बांस हो गया बच्चे, बरगद हो गया, पीपल इत्यादि वृक्ष इन वनों में पाए जाते हैं, ठीक है। बरगद, पीपल, बांस, सागवान, ये सारे जो वृक्ष हैं वो इन वनों में पाए जाते हैं, ठीक है, याद रहेगा। चलिए अच्छी बात है। अब उसके बाद मैं यहाँ पे एक और वनों की बात करूंगी, कटीली कटीले वन यहाँ पे थे ना, कटीले वन, ठीक है। अब कटीले वन कहाँ पर पाए जाते हैं, तो जहाँ पे बहुत कम बारिश होती है। भारत के जिन भागों में दीर्घकाल तक शुष्क ग्रीष्म ऋतु होती है, शुष्क ग्रीष्म ऋतु यानी गर्मी का मौसम कैसा होता है, सूखा सूखा, यानी ज्यादा बारिश नहीं होती, लगभग समझ लीजिएगा 500 मिलीमीटर से भी कम के जहां पर वर्षा होती है, ऐसे प्रदेशों में कटीली झाड़ियों के रूप में जो वन है वो पाए जाते हैं, ठीक है। वनस्पतियों का, वनस्पतियों की जो पत्तियों का आकार है वो कैसा होता है, इसमें छोटा छोटा होता है। लेट से फॉर एग्जाम्पल, खैर आप लोगों ने देखा होगा बबूल, ठीक है। जैसे अभी मैं आपको मेरे इलाके की बात बताती हूँ, ठीक है, अभी मैं जहाँ पे रह रही हूँ, ओके, यहाँ पे मैं देखूंगी ना तो मुझे बबूल के बबूल के पेड़ देखने को मिल रहे हैं, कांटे वाले। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ना ज्यादा बारिश वैसे तो मुंबई इलाके में होती है, बट मेरे यहाँ पे, ठीक है, ये बबूल के पेड़ देखने मिल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इसका कारण होगा वही, आ, ये बारिश ही इसका कारण होगा, ठीक है। तो खैर बबूल खेजड़ी याद रखिएगा, खैर बबूल खेजड़ी हो गया, फिर उसके बाद घृत कुमारी, फिर ये रामबाज आदि नागफनी के प्रकार पाए जाते हैं, ठीक है। ये है नागफनी के प्रकार। ओके, समझ में आया आप सभी लोगों को?
तो आ, क्या याद रखना है आप लोगों को कि जहाँ पर क्या होती है, दीर्घकाल तक यानी लंबे समय तक शुष्क ग्रीष्म ऋतु बनी रहती है और 500 मिलीमीटर से भी कम की वर्षा होती है, ऐसे प्रदेशों में कटीली झाड़ियों के रूप में जो वन है वो पाए जाते हैं। और कौन कौन से प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं? खैर, बबूल, खेजड़ी, घृतकुमारी और रामबास, ठीक है, और नागफनी के जो अलग अलग प्रकार के पौधे होते हैं वो। चलो भाई, यहाँ तक तो समझ में आ गया हमें। ये जो तीसरा था कटीले वन है ना, कटीले वन हमने देख लिया। हिमालय के वन तो आपको मालूम ही है, हिमालय के इधर पाए जाएंगे। अब जरा हम ये ये थे ना समुद्र तट के वन, इनके बारे में पढ़ते हैं। देखो, तट से सटा जो दलदल का प्रदेश है, खाड़ियां व लगून के, लगून आप सभी जानते हो ना, लगून क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई खारे पानी की झील है ना, उसको हम लगून कह सकते हैं। यानी मतलब इसके चारों तरफ क्या है, मान लीजिए बालू बालू इकट्ठा हो गया, बीच में ये जगह बन गई और झील टाइप का बन गया है समुद्र के किनारे, तो उसको हम लगून कहते हैं। तो खाड़ियां एवं लगूनों के भाग में क्षारयुक्त मृदा, यानी जो मिट्टी होती है कैसी होती है, लवण युक्त और आर्द्र जलवायु होती है, वहां तटीय प्रदेश के वन पाए जाते हैं, ठीक है। और उन्हें सुंदरी के वन या फिर गरान के वन कहते हैं। इन वनस्पतियों की लकड़ी कैसी होती है, तैलीय होती है, यानी ऑयली होती है, हल्की होती है और टिकाऊ होती है, ठीक है। समझ आया, जैसे सुंदरबन हमने देखा था। ओके, चलो भाई, यहाँ तक बात समझ में आई कि नहीं आप लोगों को। अब जरा हिमालय के वनों के बारे में हम बात कर लेते हैं, हमने वो देख लिया। अब ये जो हिमालय के वन थे ना, ये तीसरा वाला, इसकी हम बात करेंगे। अब देखो, जो आपका हिमालय का वन है ना, वो अकेला नहीं है, इसमें भी तीन टाइप आ जाते हैं, क्योंकि जो हिमालय है ना वो हर जगह, मतलब उसकी ऊंचाई ना हर जगह सेम नहीं है, अलग अलग है। कहीं पे वो बहुत ज़्यादा ऊंचा है, कहीं पे मीडियम है, कहीं पे कम है, ठीक है ना। तो क्या होता है कि उसकी ऊंचाई के अनुसार जो वन है वो पाए जाते हैं। जैसे कि मैं आप लोगों को बताऊं, अब ये हिमालय है भाई, ठीक है, हिमालय, तो अब ये एकदम ऊंचा वाला, फिर उसके बाद ये मीडियम ऊंचा वाला, फिर ये सबसे नीचे वाला है ना। तो इसके अनुसार क्या होता है कि यहाँ पे वनों के प्रकार होते हैं। जैसे मैं आप लोगों को बताऊं, देखो तीन प्रकार के, अधिक ऊंचाई वाले प्रदेशों में, यानी जो अधिक ऊंचाई वाले प्रदेश रहेंगे वहां पर फल फूल वाले वृक्ष पाए जाते हैं, मौसमी फल फूल वाले, यानी कि किसी विशेष मौसम में ही वहां पर फल और फूल आते हैं, ऐसे वन पाए जाते हैं ये ऊंचाई वाले इलाके में, ठीक है। फिर जो मध्यम ऊंचाई वाला है, यानी जो बीच वाला है, यहाँ पर किस प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं, तो सनोबर, देवदार, सरो आदि शंकुधारी। शंकुधारी का मतलब क्या हुआ, कैनिफेरस, यानी इस प्रकार से जो वन होते हैं ना बच्चों, ऐसे करके जो नहीं होते आप लोगों को, अरे मेरे को बनाने नहीं आ रहा, ऐसे करके नहीं होते वन, ठीक है, ऐसे है ना, तो इस प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो शंकुधारी वन पाए जाने का भी कारण है, क्योंकि देखो बर्फ गिरेगी ना तो बर्फ इसके ऊपर से इस प्रकार से नीचे की तरफ आ जाए, इसीलिए वहां पे शंकुधारी वन जो है वो पाए जाते हैं, बराबर। फिर उसके बाद देखिएगा, वृक्ष एवं तलहटी में मिश्र वन पाए जाते हैं, यानी जो तलहटी है यहाँ पे मिश्र वन पाए जाते हैं, यानी मिक्सचर होता है वनों का, किसका किसका, शंकुधारी और पर्णपाती वृक्ष होते हैं, यानी कि जो तलहटी है, घाटियां हैं, वहां पे शंकुधारी वृक्ष होते हैं और जो पर्णपाती वृक्ष है वो पाए जाते हैं। और इन वनों में साल के वृक्ष अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, यानी जो वन, ये वाले वन होते हैं ना नीचे वाले, यहाँ पर साल के वृक्ष काफी मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक है। बात समझ में आई। तो ये थे प्यारे दोस्तों भारत की वनस्पतियां।
ओके, पाँच प्रकार के वन पाए जाते हैं। हमने पाँचों के बारे में बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ लिया है। I hope so कि समझ में आ गया होगा। अब हम क्या बात करेंगे? तो अब बच्चे हम यहाँ पे बात करने वाले हैं भारत के जो वन्य जीव है ना उनके बारे में, ठीक है। भारत में अलग अलग प्रकार के वन्य जीव पाए जाते हैं। तो कौन कौन से प्रकार के पाए जाते हैं, चलो जरा हम समझते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, देखो चलिए आइए देखते हैं। भारत के उष्ण व नम वनों में हाथी पाए जाते हैं। यानी देखो हाथी कहाँ पर पाए जाते हैं भारत के कौन से वनों में? तो जो वन थोड़ा सा उष्ण है और नम है, यानी उष्ण कटिबंध हम बोल सकते हैं, जैसे कि सदाबहार वन, जहाँ पे बारिश भी होती है और वहाँ पे गर्मी भी जैसी रहती है, तो वहां पर आप कह सकते हो कि हाथी पाए जाते हैं। फिर असम के दलदली वाले प्रदेश में एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है। कैसा गेंडा पाया जाता है? असम के दलदली वाले प्रदेश में एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है। और रेगिस्तान में जंगली गधे, यानी जिसको हम क्या कहते हैं, घुड़ घुड़खर और ऊंट पाए जाते हैं ना, रेगिस्तान में ऊंट पाया जाता है, बराबर। और देखो ये जो यहाँ पे हम अलग अलग प्रकार के वन्य जीव देख रहे हैं ना बच्चों, ये अपने मतलब जलवायु के हिसाब से ही पाए जा रहे हैं। जैसे ऊंट की अगर मैं बात करूँ तो ऊंट ना बिना पानी के कई दिनों तक जीवित रह सकता है, तो इसीलिए वो रेगिस्तान में पाया जाता है, क्योंकि पता है उसको रेगिस्तान में ज्यादा पानी नहीं होता है, ठीक है। अब देखो हिमालय के बर्फीले प्रदेश में कौन कौन पाए जाते हैं? तो हिम तेंदुए, चमरी यानी कि याक पाए जाते हैं, ठीक है। प्रायद्वीपीय प्रदेश में जंगली भैंसा, यानी जो प्रायद्वीपीय प्रदेश है ये वाला, ठीक है, ये पेनिनसुला है ना, तो वहां पर कौन कौन से प्रकार के पाए जाते हैं भाई? जंगली भैंसा और अनेक प्रकार के हिरन, मृग, बंदर आदि प्राणी पाए जाते हैं। और विश्व में केवल भारत ही एक ऐसा देश है जहां पर बाघ और चीता, यानी बाघ और सिंह, ओके, चीता और शेर दोनों साथ में पाए जाते हैं। तो ये बात भी आप ध्यान रखिएगा, ये यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट बन सकता है। तो keep it your keep in your mind, यानी अपने दिमाग में रखो कि बाघ और सिंह हमारे भारत, हमारा भारत ही एक ऐसा देश है जहां पर ये दोनों साथ साथ में पाए जाते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे और बातें समझिएगा, देखिए नदियों, खाड़ियों एवं तटीय प्रदेशों में कछुए, आप देखो जरा हम सागर की बात कर लेते हैं, तो जो नदियां होती हैं या फिर खाड़ियां होती हैं या फिर कोई तटीय प्रदेश होते हैं, वहां पे कछुए, मगरमच्छ, घड़ियाल, ये सारे प्राणी वहां पर पाए जाते हैं। वनों में मोर, किलकिला, तीतर, कबूतर, रंग रंग बिरंगे तोते, आर्द्र भूमियों में जो आर्द्र भूमि है वहां पर वेटलैंड्स हैं, वहां पे बत्तख, बगुले, सारस एवं घास वाले प्रदेशों में गोडावण पक्षी पाया जाता है, ठीक है। तो ये सारे पंछी पाए जाते हैं। अब जरा इनके नाम आप याद कर याद रख लेना, ठीक है, बस इतने में आपका काम हो जाएगा। समझ आया? यस। अब देखिएगा यहाँ पे और बातें बताती हूँ आप लोगों को। जैसे हमारे यहाँ पे इतनी सारी वनस्पतियां हमने देखी, अलग अलग प्रकार के वन देखे, अलग अलग प्रकार के वन्य जीव भी देखे, है ना। तो हमारा जो देश है वो काफी समृद्ध है वनों के मामले में भी और जीवों के मामले में भी, हम ऐसा कह सकते हैं। लेकिन बच्चों अब एक समस्या आ रही है। क्या समस्या आ रही है? देखिए जो वन्य प्राणी है उनकी तस्करी की जाती है, यानी गैर कानूनी तरीके से उनको खरीदा बेचा जा रहा है। ओके, तो इसके कारण क्या हो रहा है कि जो वन्य मतलब वन्य जीवन है वो धीरे धीरे करके हमारे यहाँ पे घटता चला जा रहा है। अभी देखेंगे बाघ तो है, बाघ ना हमारे देश में बहुत कम हो चुका है, ठीक है। इसके कारण जो हमारी सरकार है वो प्रयास भी कर रहे हैं, अभ्यारण्य बनाते हैं, नेशनल पार्क बनाते हैं ताकि जो वन्य प्राणी है उनकी रक्षा हो सके, लेकिन फिर भी जो लोग गलत काम करने वाले हैं वो तो रुकने वाले हैं नहीं, है ना, फिर भी ये किया जा रहा है। तो आइए जरा देख लेते हैं इसके बारे में कि प्रदूषण, तस्करी, प्रदूषण तो एक मेन कारण है भाई, है ना। इसके अलावा तस्करी, गैर कानूनी तरीके से जो वन्य जीव है उनको बेचना, खरीदना, वनों की कटाई, है ना, वनों की कटाई भी लोग बड़े पैमाने पे कर रहे हैं, बराबर। तो इससे क्या हो रहा है कि भारत में जो अनेक प्रजातियां हैं वो भारत से लुप्त हो चुकी हैं। उदाहरण चीता। वन्य प्राणियों के संरक्षण एवं वनों के संवर्धन की दृष्टि से भारत सरकार ने अनेक स्थानों पर नेशनल पार्क्स बनाए हैं, यानी कि राष्ट्रीय उद्यान बनाए हैं। वन्य प्राणियों एवं पक्षियों हेतु अभयारण्य एवं संरक्षित वनों की स्थापना की है ताकि हमारे जो वन्य जीव हैं उनकी रक्षा हो सके, ठीक है। यानी सरकार भी प्रयास करती है, क्योंकि हमारे, आप सोचिए ना, हमारे यहाँ पे जब ऐसे जीव रहेंगे तो अच्छी बात रहेगी ना, हम और वन्य जीवों से भी समृद्ध रहेंगे, वनस्पतियों से भी समृद्ध रहेंगे। ओके, तो इसीलिए ये होना ही चाहिए और सरकार भी इसके लिए प्रॉपरली प्रयास करती है टाइम टू टाइम। ओके, समझ में आया? देखिए यहाँ पे हमने भारत के बारे में पढ़ लिया, भारत के जो प्राकृतिक वनस्पतियां थी वो भी हमने देख लिए, और जो यहाँ पे वन्य जीव पाए जा रहे थे वो भी हमने समझ लिए, ठीक है। समझ आया कि नहीं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे ब्राजील की, ब्राजील के वन्य जीव समझेंगे और फिर उसकी जो वनस्पतियां हैं, प्राकृतिक वनस्पतियां, उनकी चर्चा हम करेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है ना। तो सब लोग अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye everyone.